नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Rrb Ranchi, RRB Ahmedabad और Rrb Patna की एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट की कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे कि आखिरकार आंसर की आने के बाद कितना का कट ऑफ रहने वाला है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे। दोस्तों इस बार की जो आंसर की आई है उसने सभी स्टूडेंट्स की पोल खोल कर रख दी है। जो स्टूडेंट्स सत्तर प्लस पिचहत्तर प्लस नंबर आने का दावा कर रहे थे वे साठ प्लस आकर सिमट कर रह गए हैं। तो इस बार दोस्तों जो भी कट ऑफ है वो पहले के मुकाबले थोड़ा कम रहने वाली है। तो डिस्कस करते हैं कि इस बार कितनी क्या कट ऑफ रहने वाली है। दोस्तों जो कट ऑफ है वो कई मायने के अंदर कई फैक्टरों पर डिपेंड करती है, तो सभी पॉइंट को स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं Rrb Ranchi के बारे में। दोस्तों Rrb Ranchi के अंदर टोटल वैकेंसी तेरह सौ छियासी थी, जबकि RRB Ahmedabad में एक हज़ार चौबीस व Rrb Patna के अंदर एक हज़ार उनतालीस वैकेंसी दोस्तों। और टोटल एप्लीकेशन फॉर्म जो फिल किए गए थे Rrb Ranchi से चार लाख सत्तर हज़ार दो सौ सड़सठ, RRB Ahmedabad से चार लाख इकसठ हज़ार छः सौ सतहत्तर, जबकि Rrb Patna से तीन लाख उनसठ हज़ार आठ सौ छियालीस। दोस्तों अब बात करते हैं कि कितना क्या अटेंडेंस रहा है एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट के अंदर। दोस्तों अगर एक अनुमान लगा के चलें तो इस बार जितनी भी एनटीपीसी के सीबीटी फर्स्ट के शिफ्ट हुए थे सभी के अंदर टोटल पचास परसेंट आपको अटेंडेंस देखने को मिली है हर बोर्ड के अंदर। तो अगर पचास परसेंटेज अटेंडेंस मान के चलें तो दोस्तों इस बार जो कट ऑफ है वो पहले के मुकाबले थोड़ा कम जाने की पूरी चांस है दोस्तों। दोस्तों आरआरबी इस बार बीस गुना अपनी वैकेंसी के क्वालिफाई करेगी कैंडिडेट को। तो Rrb Ranchi से अगर बीस गुना हम देखे जाएं तो सत्ताईस हज़ार सात सौ बीस कैंडिडेट को पास करेगी, जबकि RRB Ahmedabad से बीस हज़ार चार सौ अस्सी कैंडिडेट को, जबकि Rrb Patna से लगभग बीस हज़ार सात सौ अस्सी कैंडिडेट को इस बार आरआरबी पास करेगी। दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिरकार कितनी क्या कट ऑफ रहने वाली है। दोस्तों हाँ, यहाँ पर हम कट ऑफ दो तरीके से डिस्क्राइब करेंगे, एक तो ट्वेल्थ, ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट के लिए और ग्रेजुएशन पास वाले कैंडिडेट के लिए। दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि ट्वेल्थ पास वाले जो कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा जाने वाली है ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट के लिए। तो आखिरकार कितनी क्या कट ऑफ रहने वाली है वो डिस्कस करते हैं। दोस्तों अगर हम कट ऑफ के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम Rrb Ranchi के जो कैंडिडेट है उनके बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों अगर Rrb Ranchi के कैंडिडेट ट्वेल्थ पास वाले हैं तो उनकी कट ऑफ आपको हम बता रहे हैं दोस्तों एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, थोड़ी ज़्यादा जाने की संभावना दोस्तों। अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं तो सत्तर प्लस आपके अगर रो मार्क्स बन रहे हैं तो आपको सीबीटी टू की तैयारी कर लेनी चाहिए। ओबीसी के लिए सिक्सटी एट नंबर, ईडब्ल्यूएस के लिए सिक्सटी सिक्स, एससी के लिए सिक्सटी फोर, जबकि एसटी के लिए सिक्सटी वन। दोस्तों अगर आप Rrb Ranchi के स्टूडेंट हैं और ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट हैं तो आपके अगर इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आपको सीबीटी टू की तैयारी तुरंत कर, कर देनी चाहिए दोस्तों। दोस्तों अगर हम बात करें Rrb Ranchi के ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए तो यूआर के लिए सिक्सटी टू नंबर, ओबीसी के लिए सिक्सटी, ईडब्ल्यूएस के लिए फिफ्टी एट, एससी के लिए फिफ्टी सिक्स, जबकि एसटी के लिए फिफ्टी फोर नंबर। दोस्तों अगर आपके इतने रो मार्क्स बन रहे हैं और अगर आप ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट हैं तो आपको सीबीटी टू की तैयारी कर देनी चाहिए। दोस्तों अब बात करते हैं Rrb Ahmedabad के बारे में। दोस्तों अगर Rrb Ahmedabad के अंदर ट्वेल्थ पास वाले जो बच्चे हैं उनके लिए अगर यूआर कैटेगरी से अगर बात करें तो सिक्सटी एट नंबर, ओबीसी के लिए सिक्सटी सिक्स, ईडब्ल्यूएस के लिए सिक्सटी फोर, एससी के लिए सिक्सटी टू और एसटी के लिए सिक्सटी। दोस्तों अगर आप सोच रहे होंगे कि इतनी क्या कट ऑफ ज़्यादा हाई रहने वाली है तो आपको बता दें ट्वेल्थ पास वाले जो कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ इतनी रहने वाली है दोस्तों। दोस्तों अगर आप बात करें ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट Rrb Ahmedabad से तो यूआर के लिए सिक्सटी टू, ओबीसी के लिए 59, ईडब्ल्यूसी के लिए 56, एससी के लिए 54 और एसटी के लिए 52। अगर आपके इतने नंबर सीबीटी फर्स्ट के अंदर बन रहे हैं और अगर आप RRB Ahmadabad के कैंडिडेट हैं तो आपको सीबीटी टू की तैयारी तुरंत कर देना चाहिए। दोस्तों अब बात करते हैं RRB Patna के बारे में। दोस्तों RRB Patna स्लाइटली जितने भी बोर्ड है उनसे थोड़ा सा कट ऑफ हाई जाने की संभावना है, क्योंकि दोस्तों RRB Patna के अंदर जो स्टूडेंट है काफ़ी ज़्यादा ब्रिलियंट बच्चे बैठते हैं वहाँ पर, तो थोड़ी सी कट ऑफ वहाँ से ज़्यादा जाने की संभावना है। अगर ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट हैं और उनकी अगर कट ऑफ हम डिस्कस करें तो यूआर कैटेगरी के अंदर 72 नंबर, ओबीसी में 70, ईडब्ल्यूएस में 68, एससी के अंदर 66 और एस एसटी के अंदर 64। दोस्तों अगर इतने नंबर आपके बन रहे हैं ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट RRB Patna से, तो आपको सीबीटी टू की तैयारी तुरंत कर देनी चाहिए। दोस्तों अगर हम बात करें RRB Patna के ऐसे स्टूडेंट जो कि ग्रेजुएशन पास वाले हैं तो उनके अगर कट ऑफ हम डिस्कस करें तो यूआर के लिए 65, ओबीसी के लिए 62, ईडब्ल्यूएस के लिए 60, एससी के लिए 58 और एसटी के लिए 56। दोस्तों अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट के अंदर RRB Patna जोन से, तो आपको तुरंत सीबीटी टू की तैयारी कर देना चाहिए। दोस्तों दोस्तों अगर आपको किसी भी कट ऑफ के बारे में कोई सवाल पूछना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर तुरंत उस सवाल का जवाब पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब देने के लिए तत्पर रहेंगे। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक अदर जोन की कट ऑफ के साथ।